दोस्तों, हर किसी ने हमारे में से कभी ना कभी किसी ना किसी दर्द का सामना अवश्य किया होगा। दर्द किसी चोट के कारण हो सकता है, दर्द किसी मांसपेशियों के में सूजन के कारण हो सकता है या और किसी भी कारणवश दर्द हो सकता है। दर्द के कई प्रकार हैं। अगर किसी को कमर के निचले हिस्से में अचानक दर्द होने लगे और वो इसको मामूली सा दर्द समझकर अनदेखा कर दे, लेकिन ये मामूली सा कमर में होने वाला दर्द साइटिका का भी हो सकता है। तो आज हम साइटिका के दर्द की ही बात करेंगे, इसके क्या लक्षण हैं और इसके कारण क्या हैं और इसका निवारण हम कैसे कर सकते हैं। साइटिका की बीमारी धीरे-धीरे कमर के नीचे का पूरा भाग बेकार कर सकती है, इसलिए इस बीमारी को आप हल्के में मत लेना। बता दूं कि साइटिका कमर से संबंधित बीमारी है। ये बीमारी रीढ़ की हड्डी यानी कि हमारी स्पाइनल कॉर्ड से होती हुई पैरों की उंगलियों तक पहुंच जाती है। आइए जानते हैं कि इसके क्या-क्या लक्षण हो सकते हैं जिससे हम समझ पाएं कि ये हो सकता है हमारा साइटिका का दर्द हो और फिर हम इसके उपचार की तरफ सोचें। साइटिका के दर्द के लक्षण ये होते हैं, कमर और पैरों में हल्का दर्द होना, कमर की तुलना में पैरों में अधिक दर्द महसूस होना या पैरों की उंगलियों में दर्द होना, कमर और पैरों में झुनझुनी सी महसूस होना, पैरों का बेजान महसूस होना, कूलों में दर्द होना, कमर के नीचे में हिस्से में दर्द होना भी साइटिका का ही निशानी है जो मैं आपको बता चुका हूँ। पैरों में झुनझुनाहट जैसा महसूस होना भी साइटिका का लक्षण हो सकते हैं। और कमर के निचले हिस्से में अगर आप किसी को कमजोरी भी महसूस होती है तो वो भी साइटिका का दर्द हो सकता है। चलिए, अब हमने इसके लक्षण तो जान लिए, अब इसके कारण भी जान लेते हैं कि ये साइटिका का दर्द असल में होता क्यों है। ये हो सकता है स्पाइनल कॉर्ड की नसों में दिक्कत होने से ये साइटिका का दर्द हो सकता है, या हमारे नसों में खिंचाव होने के कारण भी ये दर्द होता है। और अक्सर जो लोग ज़्यादा मोटे होते हैं, जिनका वज़न ज़्यादा होता है, उनको भी साइटिका की समस्या का सामना करना पड़ सकता है। कमर या शरीर के निचले हिस्से में कभी-कभी चोट लगने पर भी ये साइटिका का दर्द हो सकता है, या गलत तरीके से कुछ लोग बिना ट्रेनर के एक्सरसाइज करने लगते हैं तो उनको भी ये दर्द हो सकता है। तो ये तो हमने बता दिया कि साइटिका के दर्द के कारण क्या-क्या हो सकते हैं। चलिए, वैसे तो बहुत सी पेन किलर्स मेडिसिन हैं जिनको खाकर हम थोड़ी देर के लिए दर्द को भूल सकते हैं, पर इसका सही इलाज पेन किलर नहीं है। तो आइए आज हम घरेलू इसके इलाज की बात कर लेते हैं। साइटिका की बीमारी में लहसुन बहुत फ़ायदेमंद होता है।
इसलिए लहसुन की चार से पाँच कलियों को पीसकर गर्म दूध में मिलाकर पीने से साइटिका के दर्द में राहत मिल सकती है और धीरे-धीरे कुछ समय बाद इससे हमें छुटकारा भी मिल सकता है हमेशा के लिए। इसके अलावा साइटिका के दर्द में मेथी दाना का सेवन भी बहुत फ़ायदेमंद माना जाता है। मैं पहले भी कई वीडियो में बता चुका हूँ कि मेथी दाना बहुत सी दर्दों का निवारण करता है। अगर आप रोज़ाना नियमित रूप से मेथी का सेवन करते हैं तो इससे साइटिका के होने वाले दर्द में राहत मिलती है। इसके लिए मेथी को आप पीस कर उसका पाउडर बना लें और फिर उसे रात को दूध के साथ उस पाउडर का एक चम्मच आप सेवन कर सकते हैं। इससे भी साइटिका के दर्द में आपको राहत मिलेगी। इसके साथ ही साथ साइटिका की समस्या में हल्दी भी बहुत फ़ायदेमंद मानी जाती है, क्योंकि हल्दी में कई ऐसे तत्व मौजूद होते हैं जो दर्द में छुटकारा दिलाते हैं। इसलिए साइटिका की शिकायत होने पर हल्दी को दूध में मिलाकर पीना चाहिए। आप चाहे तो इसमें थोड़ा सा दालचीनी का पाउडर भी मिला सकते हैं, ये और भी ज़्यादा कारगर नुस्खा बन जाएगा। इसके अलावा साइटिका की बीमारी को दूर करने के लिए एक्सरसाइज बहुत आवश्यक होती है, क्योंकि एक्सरसाइज करने से आपकी कमर की मांसपेशियां मजबूत रहती हैं। इसलिए साइटिका की शिकायत होने पर नियमित रूप से एक्सरसाइज जरूर करें, पर किसी ट्रेनर की हेल्प से। अपने आप साइटिका की दर्द होने पर कभी भी एक्सरसाइज ना करें, किसी ट्रेनर की हेल्प जरूर लें। साइटिका की शिकायत को दूर करने के लिए सिकाई करना भी काफ़ी अच्छा होता है, क्योंकि सिकाई करने से सूजन और दर्द में भी राहत मिलता है। इसके अलावा साइटिका की दर्द के लिए सहजन की पत्तियों का भी आप सेवन कर सकते हैं, वो भी इस बीमारी में काफ़ी फ़ायदेमंद मानी जाती है, क्योंकि सहजन की पत्तियां औषधीय गुणों से भरपूर होती हैं। सहजन की पत्तियों में carbohydrate, protein, calcium, potassium, iron, magnesium, vitamin A, C और बी कॉम्प्लेक्स भरपूर मात्रा में पाया जाता है। इसलिए इसके सेवन से साइटिका की बीमारी से भी छुटकारा मिलता है। इसके लिए सहजन की पत्तियों को आप पानी में उबालकर पी सकते हैं और अगर चाहें तो उसमें अर्जुन की छाल और अजवाइन का भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं उसे पानी को उबालते समय। इसके अलावा साइटिका की शिकायत पर अजवाइन का सेवन काफ़ी फ़ायदेमंद होता है, वो मैं आपको बता ही चुका हूँ, क्योंकि अजवाइन के सेवन से साइटिका में होने वाली सूजन से छुटकारा मिलता है। इसलिए आप अजवाइन वाला पानी या अजवाइन वाली चाय का सेवन कर सकते हैं साइटिका की दर्द से राहत पाने के लिए। इसके अलावा मालिश करने पर भी साइटिका की शिकायत से छुटकारा मिलता है। इसके लिए जायफल पाउडर को तिल के तेल में मिलाकर मालिश करनी चाहिए, इससे दर्द और सूजन में काफ़ी राहत मिलती है। इसके अलावा कुछ छोटी-छोटी बातें हैं जिनका हमें ध्यान रखना चाहिए, जैसे कि उठते और बैठते समय शरीर को सही पोजीशन में रखें, महिलाएं हील वाली सैंडल ना पहनें तथा भारी चीज़ उठाने से बचें तथा अचानक उठे नहीं और अचानक नीचे झुके नहीं। तो इन चीज़ों को हम ध्यान में रखकर साइटिका की दर्द से राहत पा सकते हैं। तो दोस्तों, आज आपको ये वीडियो कैसी लगी अपने कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा और अगर किसी को यह समस्या हो तो इसका सेवन करने पर उसको अगर फ़ायदा मिले तो ये और भी आप अपने जानकारों को शेयर कर सकते हैं वीडियो। और वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत।